Regiment थी तो उसको ख़त्म क्यों किया गया? अब ये सवाल बनता है। Chamar Regiment को बहाल करने की मांग करने वाले जो चमारों के नेता हैं आर एस पूनिया बताते हैं कि एक वक्त ऐसा आया जब अंग्रेजों ने Chamar Regiment को प्रतिबंध कर दिया था। अंग्रेजों ने इस आज़ाद हिंद फौज से मुकाबला करने के लिए Chamar Regiment को सिंगापुर भेजा। रेजिमेंट का नेतृत्व कैप्टन मोहनलाल कुरील कर रहे थे। कैप्टन कुरील ने देखा कि अंग्रेज Chamar Regiment के सैनिकों के अपने हाथों देशवास अपने ही भाइयों को देशवासियों को मरवा रहे हैं। इसके बाद उन्होंने आईएन में शामिल कर अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध करने का निर्णय लिया। तब अंग्रेजों ने 1946 में इस पर प्रतिबंध लगा दिया था। अंग्रेजों से युद्ध के दौरान Chamar Regiment के सैकड़ों सैनिकों ने अपने प्राण की आहुति दी। कुछ म्यांमार।